हाँ जी, <clears throat> गुड मॉर्निंग। तो करीब एक ही क्लास हुई है Capital Budgeting की। यस सर। और उस एक क्लास में हम लोगों ने क्या पढ़ा सर? उस एक क्लास में हम लोगों ने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया कि Capital Budgeting में क्या क्या पढ़ना है, बिल्कुल कौन सा चैप्टर क्या है, ये थोड़ा बहुत पढ़ा, थोड़ा बहुत पढ़ा। इसके अलावा हम लोगों ने Capital Budgeting स्टार्ट किया था। अभी तक मैंने कुछ नहीं बताया कि डिस्काउंटेड कैश फ्लो टेक्निक कौन सा है, कैश फ्लो टेक्निक कौन सा है, जरूरत नहीं है सर, समझ में आएगा कि आ जाएगा, और वो कब आएगा, आज ही की क्लास में आ जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा मैंने सी एफ ए टी निकालना सीखा, पे बैक पीरियड सीखा। पे बैक पीरियड के विषय में कुछ बताया नहीं है, कुछ लिखाया नहीं था, समझा तो सब कुछ दिया था, तो थोड़ा सा लिखना स्टार्ट करें क्या? यस, ओके सर। तो पहला जो हमने पढ़ा था उसका नाम है pay back period. Pay back period, pay back period, pay back period होता क्या था सर? पे बैक पीरियड एक टाइम होता था, टाइम जो पैसा हम आज लगा रहे हैं वो पैसा हमारा कितने दिनों में रिकवर हो जाएगा, ठीक। और अगर जल्दी रिकवर हो जाएगा, ऐसा प्रोजेक्ट जिसमें पैसा जल्दी रिकवर हो जाएगा वो प्रोजेक्ट हमारे लिए अच्छा है, तो उसे लिखे क्या? हाँ जी, पहला point, it is the time within which investment in a project is recovered from cash inflows. Cash inflows मतलब CFAT। CFAT के विषय में थोड़ी बहुत बातें। सर हमें क्या है सर, पे बैक पीरियड ऐसा टाइम है जिसमें हम जितना पैसा लगा रहा है आज, वो पैसा हमारा कितने दिनों में रिकवर हो जाएगा, कितने ईयर्स में रिकवर हो जाएगा। इसके अलावा दूसरा पॉइंट पढ़ा हमने कैलकुलेशन।
लिख लो मेरे साथ कैलकुलेशन। अब पे बैक पीरियड का कैलकुलेशन किस चीज़ पर डिपेंड करता है? दो चीज़। क्या हर साल का सी एफ ए टी एक जैसा है, कैश फ्लो आफ्टर टैक्स या कैश इनफ्लो, क्या हर साल का एक जैसा है? अगर हर साल का एक जैसा है तो सर फॉर्मूला लगा देंगे, और सर हर साल का अगर अलग-अलग है तो भाई टेबल बना लेंगे, सिंपल सी बात है। ओके, तो point number one, if cash inflows are in equal amount each year, तो पे बैक पीरियड, आप इसे पूरा पे बैक पीरियड लिखोगे तो ज़्यादा अच्छा है। Sir pay back period is equal to initial investment, आज कितना पैसा लगा रहे हो divided by annual C F A T, cash flow after tax. और इसी में पॉइंट नंबर टू, सर अगर कैश फ्लो इक्वल अमाउंट में नहीं है तो if cash inflows are not in equal amount then calculate cumulative cash inflows to find out payback period. Sir सीधा क्या कहना चाहते हो? टेबल याद करो, मैंने टेबल बनवाया था। ओके सर, लिख लिया है? हाँ सर। <clears throat> ठीक है सर। सर डिसीजन कैसे लेंगे? Point number three, डिसीजन क्राइटेरिया सर क्या होगा? Decision criteria sir, decision criteria का मतलब, मतलब यार कौन सा प्रोजेक्ट करोगे जिसका पे बैक पीरियड कम है कि जिसका पे बैक पीरियड ज़्यादा है। इट मीन्स जिसमें पैसा जल्दी रिकवर होता है। कि सर अर्लियर इज बेटर, बिल्कुल सही, अर्लियर इज, ठीक है सर, बात समझ में आती है सर। इस पे और एग्जाम्पल्स हो गए, एग्जाम्पल्स हो गए, क्वेश्चंस हो गए, हर चीज़ होगा, आप टेंशन मत लीजिए। तो ये पहला मेथड था pay back period. Sir second method कौन सा होगा? सेकंड मेथड है NPV, this is most important. Sir ARR भी तो है, अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न, वो भी डिस्कशन होगा, वो कल की क्लास में होगा। अभी आपको बहुत ज़्यादा टाइम लेकर एनपीवी समझना पड़ेगा कि एनपीवी क्या है और एनपीवी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। तो सेकंड मेथड लिखोगे नेट प्रेजेंट वैल्यू, इसको हम बोलते हैं एनपीवी। अगर मैं कहूँ कि आप लोगों को जो क्वेश्चंस आते हैं 90% क्वेश्चन में एनपीवी आपसे पूछा जाएगा, 100%। तो प्लीज़ भाई पे बैक पीरियड पूछेगा कि नहीं पूछेगा वो मुझे नहीं मालूम, मुझे ये भी नहीं मालूम कि एआरआर पूछेगा कि नहीं पूछेगा, वैसे आपको पढ़ाया भी नहीं, लेकिन एनपीवी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इसमें जितना टाइम हो सकता है लगा देना समझने में, और यही एनपीवी आपको फाइनल में भी पढ़ना है। तो विनती है हाथ जोड़ के एनपीवी बहुत अच्छे से करना। और एनपीवी करने से पहले मैं बार-बार आपसे यही बोल रहा हूँ कि जो मैंने पहला लेक्चर डाला है बेसिक्स का, time value of money, please उसे करोगे please. Okay sir, it means कहना क्या चाहता हूँ, इंपॉर्टेंट है। सीधा एनपीवी का फॉर्मूला लिखवा दूं कोई मतलब नहीं है, समझो अच्छे से समझो। ठीक है सर, हम समझने को तैयार। अब मेरे साथ साथ बनाऊं मैं जो बनाने जा रहा हूँ। ओके सर, ये क्या है सर? ये कंपनी, कंपनी।
मन से वो लिख रहा हूं सर, ये क्या चीज है? यह है बैंक, ठीक है, और ये क्या चीज है सर? यह है प्रोजेक्ट। प्रोजेक्ट हमें जो है, हमें जो है बेटे ध्यान से, हमें प्रोजेक्ट में लगाना है पैसा। सर कितना कर रहे हो? एक लाख। हमें किसी प्रोजेक्ट में एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करना है। जब हमने प्रोजेक्ट के विषय में सोचा कि कितना कितना पैसा आएगा, तो हमें पता लगा कि अगर हम सी एफ ए टी समझते हो, first year, second year, third year, हर साल सी एफ ए टी अलग अलग आ सकता है, हर साल बिक्री अलग हो सकती है तो सी एफ ए टी भी अलग, सेल्स अलग हो सकती है तो सी एफ ए टी अलग आ सकता है। यस सर, पिछला जो कल की क्लास में आपने सी एफ ए टी एक ही समझाया था, पर यार तीन साल का प्रोजेक्ट है तो तीन साल जो माल बेचेंगे वो अलग रेट पे अलग क्वांटिटी सोल्ड करोगे तो कैश फ्लो अलग अलग आएगा। यस, तो मेरा ये मानना है कि तीन साल तक प्रोजेक्ट चलेगा, तीन ही साल तक, और मुझे ये लग रहा है कि पहले साल फिफ्टी थाउजेंड आएगा, फिर आएगा फोर्टी थाउजेंड और फिर आएगा सिक्सटी थाउजेंड, ऐसा मेरा अनुमान है। मैं बैंक के पास गया और बैंक से कहा कि बैंक प्लीज, मेरा ये अनुमान है कि पहले साल पचास हजार आएगा, फिर चालीस हजार आएगा, फिर साठ हजार आएगा। और मैं गया बैंक के पास, मैं, मुझे कितने पैसों की जरूरत है आज? सर आपको एक लाख रुपए की जरूरत है, तो एक लाख रुपए आएगा कहाँ से? सर आपके पास हो गया ना? नहीं है ना बेटे, और है भी तो वो बैंक में जमा है। मैं मान के चलूं अभी पैसे नहीं है मेरे पास, क्या किया जाए? और लग रहा है फायदा दिख रहा है यार, एक लाख रुपए आज लगाना, पचास हजार फर्स्ट ईयर में आएगा, चालीस हजार सेकेंड ईयर में आएगा और थर्ड ईयर में साठ हजार आएगा। और मैं गया बैंक के पास और मैंने कहा बैंक बैंक सुनो ना, यस, और मैं बैंक से बोल रहा हूं प्लीज क्या आप मुझे पैसे दे सकते हो उधार, और कितना रुपए मैं कैपिटल का अरेंज कर रहा हूं और कितना कैपिटल का अरेंज कर रहा हूं। सर मुझे चाहिए कैपिटल और बैंक से मुझे चाहिए एक लाख रुपए। अब बैंक की बारी, बैंक का कहना है सुनो भाई ये बताओ, कंपनी से बोल रहा है बैंक, ये जो एक लाख रुपए मैं दूंगा बट ऐसे नहीं दूंगा, इसका कॉस्ट लगेगा, इसका इंटरेस्ट लगेगा। आप इंटरेस्ट समझ लो, अभी सिंपल भाषा में इंटरेस्ट बोलूंगा। बोले कितना लगेगा? बोले टेन परसेंट इंटरेस्ट देना पड़ेगा, it means इस कैपिटल का कॉस्ट है। अच्छा सर, एक चैप्टर हालांकि मैं पढ़ाऊंगा जिसका नाम रहेगा कॉस्ट ऑफ कैपिटल, वहां और डिटेल में समझेंगे, पर अभी मैं इसको बोल रहा हूं कॉस्ट ऑफ कैपिटल। बोले टेन परसेंट पर एनम आपको देना पड़ेगा। मैंने कहा मैं तैयार हूँ। बोले सोच लो और ये बताओ कि आप पैसा कब दोगे। अब सुनना ध्यान से, कंपनी का ये कहना है कि जैसे जैसे पैसे आएंगे ना बैंक, सुनो बैंक को समझा रहे हैं, बैंक आप चिंता ना करो, जो भी पैसा आएगा हम आपको सबसे पहले देंगे, हम नहीं रखेंगे। पहले साल जो आएगा वो हमको देंगे, सेकंड ईयर जो आएगा वो भी हम आपको वापस कर देंगे, थर्ड ईयर में जो आएगा वो भी वापस कर देंगे विथ इंटरेस्ट, और जो बचेगा ना वो हमारा लास्ट में। सवाल यह है कि कुछ बचेगा कि नहीं बचेगा, that's it. चलो जी हिसाब किताब करते हैं बेटे, बस प्लीज सर आप इतना डिटेल में समझा रहे हो, हाँ क्योंकि मैं फाइनल में मुझे मालूम है दिक्कत होती है, प्लीज समझ लो। आपको विश्वास नहीं होगा, एक बार कैलकुलेटर उठाऊंगा और मैं बता दूंगा कि कितना बचेगा, पर प्लीज अभी सुन लो ध्यान से, हम तैयार हैं। ओके सर, सर ये बताओ पहले साल कितना आएगा, मेरे साथ साथ लिखोगे तो मजा आएगा। सर पहले साल आ गया मान लो, पहले साल सबसे पहले बैंक के पास मैं अनुमान लगा रहा हूं यार, मैं एक साल बाद अगर बैंक के पास जाता हूं और बैंक से पूछता हूं कि सुनो ना बैंक, मेरे मुझ पर कितना उधार हो गया, तो बैंक क्या बोलेगा, बोले सुनो आपने लिया कितना था एक लाख और उस पर इंटरेस्ट, तो पहले साल के एंड में आपके ऊपर बैंक वाले का एक लाख दस हजार रुपये उधार हो गया है, ठीक है। उनका पहले साल तो मेरे पास कितना आएगा पचास हजार, मैं पचास हजार रुपये वापस कर दूंगा। तो अब बैंक का मुझ पर कितना बकाया हो गया पहले साल, सुनना मेरी बात समझ में आ रही है सर, फर्स्ट ईयर में वन लाख प्लस टेन परसेंट आ गया वन लाख टेन थाउजेंड, उसमें से मैंने पचास हजार वापस कर दिया, तो टोटल मेरे पास कितना बचा सर साठ हजार, मतलब मुझ पर बैंक वाले का साठ हजार बक-, बाकी रह गया। ओके सर, सवाल है सेकेंड ईयर में कितना आएगा सर, सेकेंड ईयर में तो चालीस हजार आएगा। बेटे नहीं, बैंक वाले का मुझ पर कितना उधार बाकी रह जाएगा। सर सुनो सुनो सुनो, फर्स्ट ईयर के एंड में बैंक वाले का आप पर साठ हजार था, बैंक हर साल दस परसेंट इंटरेस्ट जुड़ेगा, तो सर फिर उसका आप पर सिक्सटी सिक्स थाउजेंड हो जाएगा। अगर ठीक है, उसमें से मैं दे दूंगा कितना, चालीस हजार। तो अब बताओ बैंक वाले का सेकेंड ईयर के एंड में कितना बकाया रह गया सर, सिक्सटीन थाउजेंड। मैं बहुत खुश हूं, सिक्सटीन थाउजेंड देना है।
और सर वो दिन आ गया, कौन सा दिन? थर्ड ईयर आया। और थर्ड ईयर मेरे पास आ कितना गया सर? थर्ड ईयर में आपके पास, यहाँ तो लॉटरी लग गई, आपके पास आ गया सिक्सटी सिक्स थाउजेंड, जबकि बैंक वाले को जो देना है ना वो सोलह हजार प्लस दस परसेंट, तो सर सत्रह हजार छह सौ रुपये वापस कर देंगे बैंक वाले को, माइनस सिक्सटी सिक्स थाउजेंड। उसके बावजूद भी फोर्टी एट फोर हंड्रेड हमारे पास बच जाएगा। बोलो प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? आंसर है करना चाहिए, यहीं से पता लग रहा है। ओके, हाँ जी, मेरा कहना है कि प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? इसे करना चाहिए। हमने माल बेचा, बिल्कुल ध्यान से समझना, ये बहुत काम की चीज़ है। फाइनल में दिक्कत होती है बच्चों को ना, इसलिए मैं समझा रहा हूँ। हमने माल बेचा, हमने पहले प्रोजेक्ट में पैसा लगाया, मशीनरी वगैरह खरीदा, ठीक है सर। अब मशीनरी खरीद के हमने प्रोडक्ट बनाया, मैन्युफैक्चर किया, बेचा, उसमें से सारे खर्चे माइनस किया, उसमें से टैक्स भी माइनस कर दिया, उसमें सब कुछ माइनस करने के बावजूद भी हमारे पास पचास हज़ार, चालीस हज़ार और साठ हज़ार बचा। उसके बाद हम बैंक वाले से उधार लिए थे, तो चलो बैंक वाले को पेमेंट रीपेमेंट करने की कोशिश कर रहा है, तो पहले साल बैंक वाले का विथ इंटरेस्ट हमारे पास एक लाख दस हज़ार हो गया, उसमें से पचास हज़ार वापस कर दिया, फिर छियासठ हज़ार हो गया, उसमें से भी चालीस हज़ार माइनस कर दिया, तो बचा कितना? ये शायद मैंने गलत कैलकुलेशन किया है, छियासठ हज़ार माइनस चालीस हज़ार, तो छब्बीस हज़ार रुपये बचा, छब्बीस हज़ार। तो बैंक वाले को छब्बीस हज़ार प्लस दस परसेंट, सर अट्ठाईस हज़ार, इसको ठीक कर लेना भाई, अट्ठाईस हज़ार छः सौ, तो अट्ठाईस हज़ार छः सौ देने के बाद हमारे पास कितना बचा? माइनस सिक्सटी सिक्स थाउजेंड। उसके बाद भी सर हमारे पास थर्टी सेवन फोर हंड्रेड बचा। That's it. अच्छा हुआ देख लिया। बहुत सारे बच्चे बोल भी रहे होंगे कि सर गलत है, गलत है, गलत है, पर कैसे सुनूं आपको? ठीक है, क्या हमें इस प्रोजेक्ट में पैसा लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए? सर लगा देना चाहिए यार, क्योंकि अगर हम इस प्रोजेक्ट में पैसा लगाते हैं, सारा माल वाल सब बेचने के बाद, बैंक वाले का को रीपेमेंट करने के बाद, उसका इंटरेस्ट भी देने के बावजूद भी हमारे पास थर्टी सेवन फोर हंड्रेड बच गया। इसका कुछ नाम तो होना चाहिए। यस, इसका नाम क्या है सर? प्लीज बता दो इसका नाम क्या है। इसका नाम है, इसका नाम है नेट वैल्यू। अच्छा सर, ये है net value. Sir net profit नहीं बोल सकते इसको, प्रॉफिट नहीं बोला जाता सर, नेट कैश फ्लो बोल सकते हैं कि बोल सकते हो, पर मैं नेट वैल्यू बोल रहा हूँ, कोई दिक्कत की बात है क्या? नहीं। बस बच्चों एक बात सोच समझ के बताना।
ये जो थर्टी सेवन फोर हंड्रेड बचा है, हाँ, क्या ये जो बचा है क्या सारे खर्चे माइनस हो चुके हैं? हाँ सर, सारे खर्च माइनस करने के बाद क्या बैंक का पूरा एक लाख वापस कर दिए? हाँ ना सर। क्या बैंक का हमने इंटरेस्ट भी वापस कर दिए? हाँ जी सर। उसके बाद हमारे पास इतना बचा है। बस एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जब हम सीएफएटी निकालते हैं हम्म, तो जो बैंक से लोन लिया है उसका इंटरेस्ट माइनस करते हैं कि नहीं करते? That's it. आराम से सोच लो, बड़े काम की चीजें मैं जो बोल रहा हूं। जब हम कैश फ्लो आफ्टर टैक्स निकालते हैं तो क्योंकि बैंक से लोन लिया है, हाँ सर एक लाख का, तो ये जो सीएफएटी आया है वो इंटरेस्ट माइनस करने के बाद आया है कि करने से पहले आया है? मतलब इस सीएफएटी निकालते समय हमने इंटरेस्ट माइनस किया है कि नहीं किया है? सवाल है कि आप कहोगे कि सर इंटरेस्ट माइनस किया है तो भैया इंटरेस्ट दो दो बार क्यों माइनस कर रहे हो? बेकार की बात है। अगर आपका कहना कि सर ये इंटरेस्ट माइनस होने के बाद आया है तो फिर इंटरेस्ट डबल डबल माइनस हो रहा है ना आपका, गलत है फिर तो। It means समझने की कोशिश करना, जब भी सीएफएटी निकाला जाता है इंटरेस्ट माइनस नहीं करते। क्यों? क्योंकि हम कॉस्ट ऑफ कैपिटल को यहां यूज करते हैं, यहां यूज करते हैं और ये ना लाते हैं एनपीवी, नेट वैल्यू। तो और समझाओगे कि समझा रहा हूं, समझा रहा हूं, बट दिक्कत क्या प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए? हाँ सर कर लेना चाहिए, पर फिर भी इंस्टीट्यूट या ये मानना बोले नेट वैल्यू मत निकालो, पैसा कब जा रहा है? सर पैसा तो आज जा रहा है, तो ये कब का पैसा है? सर ये तीन साल का पैसा, तीन साल बाद का। बोले तीन साल बाद का पैसा नहीं, आज का पैसा बताओ। It means मुझे जो वैल्यू चाहिए, क्योंकि इन्वेस्टमेंट आज कर रहा हूं तो मुझे नेट प्रेजेंट वैल्यू चाहिए, मुझे नेट वैल्यू नहीं चाहिए। मतलब सर इसको तीन साल पहले करना पड़ेगा, या ये तीन साल बाद का कैश फ्लो है, क्या इसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल सकते हो? सर वो तो हमको आता है, यस वही निकालना है। कॉन्सेप्ट है भाई, जिनको रटने की आदत है यहां आपके काम की चीज नहीं है। तो सर हमें क्या निकालना, हमें चाहिए नेट वैल्यू नहीं, net present value. Thirty seven four hundred कब का कैश फ्लो है? तीन साल बाद का, one point one zero power three. Net present value आता है, पहली क्लास आपने देखा होगा। Thirty seven four hundred divided one point one zero, एक दो तीन, तो नेट प्रेजेंट वैल्यू आ गया rupees two eight zero nine, that's it. अब क्या प्रोजेक्ट एक्सेप्ट, इसी को बोलते हैं, इसी को क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं एनपीवी, एनपीवी। और क्या, क्योंकि ये पॉजिटिव है इसका मतलब हम जितना पैसा लगा रहे हैं सब कुछ देने के बावजूद भी हमारे पास इतना पैसा बच जा रहा है, तो हमें पक्का प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करना। तो सर एग्जाम में ऐसे करेंगे कि एग्जाम में आपको ऐसे नहीं, एग्जाम में एक फॉर्मूला है, यहाँ लिखवा रहा हूँ, और formula NPV is equal to present value of cash inflow minus present value of cash outflow. मतलब सर, मतलब सिंपल है यार, बताओ पहले साल कैश इनफ्लो है कब, कितना आ रहा है सर? फिफ्टी थाउजेंड। ये कब आ रहा है? फर्स्ट ईयर। तो इसका प्रेजेंट वैल्यू कैसे करेंगे? One point one zero power one, सिखाया हूं मैंने पहली क्लास में। दूसरे साल कितना आ रहा है? तो forty thousand divided by one point one zero power two. तो थर्ड ईयर में कितना आ रहा है? Sixty thousand divided by one point one zero power three, और माइनस क्या करोगे, पैसा कितना लगा रहे हो? एक लाख। आंसर चाहिए मुझे सर। पचास हज़ार divide one point one zero equal to M plus चालीस हज़ार एक दो एम प्लस साठ हज़ार एक दो तीन M plus M R C minus, sir ये आ गया टू थ्री फाइव नाइन वन। कहाँ गड़बड़ हो गया है? पैंसठ हज़ार माइनस, ओके सर ये ट्वेंटी सेवन फोर हंड्रेड है, बहुत कैलकुलेशन मिस्टेक है सर, आज भर होगा, आज मेरे सामने बच्चे नहीं है ना। ओके सर कोई बात नहीं। Twenty seven four hundred divided one point one zero एक दो तीन, twenty seven four hundred divided one point one zero एक दो, तो सर ये तो आ रहा है two zero five eight six. अभी भी मुझे गड़बड़ लग रहा है, एक बार चेक करूं क्या? आठ हज़ार six thousand minus forty thousand, छब्बीस हज़ार into one point one zero, अट्ठाईस छः सौ, पैंसठ हज़ार माइनस अट्ठाईस हज़ार छः सौ, तो थर्ड ईयर में साठ हज़ार आ रहा। Sorry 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 sorry, काटना पड़ा होगा तो सॉरी। ओके सर कोई बात नहीं। साठ हज़ार माइनस अट्ठाईस हज़ार छः सौ, तो सर ये आ गया थर्टी वन फोर हंड्रेड। Sir मतलब ये क्रॉस वेरीफाई तो हो ही जाता, हाँ thirty one four hundred divided by one point one zero power three. YouTube में कमेंट्स लिखने से पहले सुन लेना ध्यान से, लास्ट तक देखना। Divided one point one zero एक दो तीन। ओके सर, तो ये आ गया rupees two three five nine one. Sorry calculation mistake हो गया था। तो सर यहाँ भी इतना ही आ रहा है ना? हाँ, तभी तो पता लगा कि गलत कैलकुलेशन हो गया करके। पचास हज़ार divided one point one zero equal to M plus चालीस हज़ार दो बार equal to M plus sir साठ हज़ार एक दो तीन M plus M R C minus. Okay sir, तो इस ये आ गया sir rupees two three five nine हो जाता है, बच्चे सामने ना हो तो ये क्लास क्योंकि रिकॉर्ड नहीं हुई थी। ओके, आगे से कैलकुलेशन होगा नहीं क्योंकि बच्चे सामने होंगे। ठीक है, two three five one five nine one. Sir हमें करना कैसे एग्जाम है? आपको ऐसे करना भाइयों, चिंता मत करो, ऐसे नहीं करना। ये तो कॉन्सेप्ट समझ रहे थे हम लोग कि एनपीवी क्या। तो सर बेसिकली एनपीवी क्या है? बेसिकली एनपीवी कुछ नहीं है, जो पैसा मुझे फ्यूचर में मिलने वाला उसका प्रेजेंट वैल्यू किया और एक लाख तो आज ही का वैल्यू हम माइनस किया तो आंसर आ गया two three five nine one. ये पैसा बचा, मतलब सब कुछ खर्च काटने के बावजूद भी हमारे पास पैसा बच रहा है two three five nine one. बस एक चीज अगर बारीकियों से समझोगे क्योंकि फाइनल में काम आएगा, जब मैं पचास हजार, चालीस हजार, साठ हजार लिख रहा हूं तो बताओ इसमें से इंटरेस्ट माइनस हुआ है कि नहीं? नहीं हुआ है। पर जैसे ही मैंने two three five nine one लिखा, मतलब इंटरेस्ट भी माइनस हो गया और प्रिंसिपल भी माइनस हो गया। That's it, यही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। प्रिंसिपल तो ये माइनस कर ही रहा है और इंटरेस्ट भी माइनस हो गया। दस परसेंट को डिस्काउंटिंग कर रहा हूं, इसका मतलब ही तो है कि इंटरेस्ट ऐसे माइनस कर रहा हूं। खैर इतनी बारीक क्या नहीं भी आती समझ में तो भी चल जाएगा। ओके, तो सर एनपीवी क्या है? एनपीवी कुछ नहीं है, एनपीवी डिफरेंस है किसका? Present value of cash inflow और present value of cash outflow. और एनपीवी निकालना कैसे? एनपीवी ऐसे निकालना, ऐसा काम नहीं आएगा आपको। और डिसीजन कैसे लेंगे? अगर एक ही प्रोजेक्ट है तो एनपीवी पॉजिटिव होना चाहिए, और सर एनपीवी नेगेटिव है तो भैया मत करो प्रोजेक्ट। दूसरा, अगर दो प्रोजेक्ट है यार, एक का एनपीवी ज्यादा आ रहा, एक का एनपीवी कम हो रहा, तो हायर एनपीवी जिसका है दोनों में से एक ही कर रहा है तो mutually exclusive, mutually exclusive proposal बोलते हैं। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब क्या होता है? दो प्रोजेक्ट है, दोनों का एनपीवी पॉजिटिव है, पर दोनों को हमें नहीं करना है। अगर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब एक को एक्सेप्ट करते तो दूसरे का ऑटोमेटिक रिजेक्शन हो गया, उस कंडीशन में हमें वो प्रोजेक्ट करना है जिसका एनपीवी हाई है। सर प्लीज लिखवा दोगे कि? हाँ लिखवा देता हूं मैं, लिखवा चलो तो लिखे। यस, तो दूसरा मेथड कौन सा है? एनपीवी।
सर ये डायग्राम बनाना है कि आपकी मर्जी, बना लोगे तो अच्छा है, कॉन्सेप्ट है। वीडियो पॉज करके बना लीजिए अगर ज़्यादा दिक्कत हो रही है। मैं लिखवाना स्टार्ट कर रहा हूँ, मैं वेट नहीं कर सकता। तो point number one, NPV is excess of present value of cash inflows over present value of cash outflows. ठीक है, अगर मैं सिंपल फॉर्मूले में लिखूं तो NPV is equal to PVCI minus PVCO, simple. Okay, तो डिसीजन कैसे लेंगे? Point number two, decision, decision criteria. अगर सिंगल प्रोजेक्ट, अगर सिंगल प्रोजेक्ट है तो क्या बोलोगे sir? NPV should be positive. और सर एक से ज़्यादा प्रोजेक्ट है जिसको आप बोलते हैं म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, तो डिसीजन कैसे दोगे? एनपीवी शुड बी हायर। लिख लो एक मिनट, हाँ जी, पूरी उम्मीद है लिख लिया होगा। एक दो एग्जाम्पल करते हैं, बात करते हैं। यस सर, लिखोगे एग्जाम्पल।
Cost of project one lakh twenty five thousand, ठीक है सर। लाइफ मान लो चार साल है, ठीक है। और सी एफ ए टी हम निकाल कर बता दिए आपको, पहले साल आएगा फिफ्टी टू थाउजेंड, फिर आएगा फोर्टी फाइव थाउजेंड, फिर आएगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और फिर आएगा सिक्सटी टू। कैलकुलेट एनपीवी और cost of capital. Cost of capital को डिस्काउंटिंग रेट भी बोलते हैं। सर डिस्काउंटिंग रेट लिखिए ना प्लीज़, टेन परसेंट पर। सर ये डिस्काउंटिंग रेट वही है, उसी को तो बोलते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑफ कैपिटल भी बोलते हैं। निकाले एनपीवी। ओके, मैं टेबल नहीं बना रहा हूँ, टेबल बनाना मैं क्वेश्चन के साथ में सिखाऊंगा। अब एनपीवी निकालने के दो अल्टरनेटिव। अल्टरनेटिव वन, NPV is equal to PVC, formula लिखिए सर, फॉर्मूला PVCI माइनस PVCO। तो बताओ फर्स्ट ईयर में कितना आएगा सर? Fifty two thousand divided by one point one zero to the power one plus forty five thousand divided by one point one zero power two plus twenty five thousand divided by one point one zero power three plus sixty two thousand divided by one point one zero power four minus क्या लिखोगे? वन लाख ट्वेंटी फाइव।
Fifty two thousand divide one point one zero equal to M plus forty five thousand एक दो एम प्लस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड एक दो तीन प्लस सिक्सटी टू थाउजेंड एक एक दो तीन चार M plus M R C minus one lakh twenty five thousand. Answer आ गया rupees two zero five nine two. मैं राउंड ऑफ करूंगा भाई, मैं पॉइंट वॉइंट नहीं लिखने वाला हूँ, ठीक है सर, ये तो आता है सर, यस। दूसरा अल्टरनेटिव और है भाई सर, अब क्या अल्टरनेटिव? दूसरे अल्टरनेटिव में और एक तरीका, फैक्टर लेकर, फैक्टर तो आता है, मैं समझा चुका हूँ, तो दस परसेंट का फैक्टर लेकर fifty two thousand into point nine zero nine, ओहो, plus forty five thousand into point eight two six plus twenty five thousand into point seven five one plus sixty two thousand two point six eight three minus one lakh twenty five thousand. Fifty two thousand into point nine zero nine M plus forty five thousand into point eight two six M plus twenty five thousand into point seven five one M plus sixty two thousand into point six eight three M plus minus one lakh twenty five thousand. Sir ये आ गया two zero five five nine. तो यार आप ऐसे भी कर सकते हो, आप ऐसे भी कर सकते हो सर। सुनो, एनपीवी तो अलग अलग आएगा, आएगा बिल्कुल, एनपीवी अलग अलग आएगा, उसकी एकमात्र वजह आपको दिखना चाहिए। हम यहाँ पूरा ले रहे हैं और यहाँ हम राउंड ऑफ कर रहे हैं फैक्टर्स। दस परसेंट का फैक्टर निकालना सबको आता है sir, one divided by one point one zero, point nine zero nine, point eight two six, point seven five one, point six eight three, सभी को आता है, ठीक है। यहाँ और यहाँ अंतर आएगा सर। एग्जाम में कैसे करेंगे भाई? एग्जाम में आपको जो भी करना है वैसे कर सकते हो, फैक्टर लेकर कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आ, बस इतना है कि अगर क्वेश्चंस के साथ फैक्टर्स दिया होगा, जब क्वेश्चन देखोगे तो क्वेश्चंस के साथ फैक्टर्स दिए होते हैं, अगर क्वेश्चन के साथ नीचे फैक्टर्स दिया होगा तो आपको फैक्टर्स ही यूज करना है, आप ऐसा डिवाइड वाला नहीं कर सकते। एक्यूरेसी किसमें सर? एक्यूरेट तो ये है, एक्यूरेट ये है, लेकिन अगर फैक्टर्स दिए होंगे तो आप फैक्टर्स यूज करोगे, टेन परसेंट का फैक्टर।
ठीक है जी, हाँ जी सर, दैट्स इट। हालांकि ये दोनों सर हमको आता है, मैं जानता हूँ आता है, ठीक सर। हम ऐसे नहीं कर सकते कि ऐसे जैसे हम आपने करवाया था ये वाला डायग्राम, ये नहीं बेटे, ये तो समझाने के लिए था। ठीक है, ठीक, ये बात समझ। और एक एग्जांपल करें क्या? हाँ सर, और एक example, example cost of machine भी लिख सकते हो, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट भी लिख सकते हो। वन लाख, ठीक है। C F T first year, second, third year, fourth year, चार ही साल लेते हैं। अच्छा फिफ्थ ले लो भाई, पाँच साल। और सर हर साल कितना आएगा? Forty five thousand, five thousand, five thousand, five thousand और फोर्टी फाइव। और सर कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना है? Twenty percent per annum, NPV question mark. चलो जी, मैं आपके लिए फॉर्मूला लिख दूं। Formula NPV is equal to PVCI minus PV. मैं फैक्टर वाले तरीके से कर रहा हूँ, तो डिवाइड वाले से भी आसानी से हो जाएगा फैक्टर। ध्यान से समझना, क्या हर साल 45, 45, 45 एक जैसा है? और मैंने आपको बताया कि जब भी एक जैसा होता है कैश फ्लो उसको बोलते हैं एन्युटी। सर आपने नहीं बताया, ये हमको फाउंडेशन से पता है। हाँ मैं जानता हूँ, इसको बोला जाता है एन्युटी। अगर हर साल का कैश फ्लो एक जैसा है तो उसको एन्युटी बोलते हैं। और एन्युटी होता है तो हम जो फैक्टर्स यूज करते हैं 45,000 इंटू, हर साल एक जैसा है ना, तो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर नहीं, present value annuity factor use करते हैं। करवाया हूँ पहली क्लास में, प्लीज पहली क्लास जरूर देखोगे बेसिक वाली। और सर डिस्काउंटिंग रेट कितने परसेंट का लेना है? 20%। और कितने साल का है सर? 5 साल है। और इसमें से माइनस कितना करेंगे हम? 1 लाख, तब 45,000 into one divided by one point two zero, एक दो तीन चार पाँच, G T two point nine nine one, मैं तीन डिजिट ले रहा हूँ, one divided one point two zero, एक बार एक दो तीन चार पाँच, G T two point nine nine one, ठीक, ओके सर। और इसमें से माइनस कितना करोगे आप?
Forty five thousand into two point nine nine one minus एक लाख। तो सर ये आ गया three four five nine five. इसका मतलब यार एनपीवी कुछ नहीं है, अगर ये कुछ नहीं सर सीएफएटी, बस दिक्कत क्या है सीएफएटी नहीं दिया रहेगा तो बस वो सीएफएटी निकालना पड़ेगा। डिपेंड करता है हर साल का अलग अलग है तो अलग अलग फैक्टर लोगे जिसको आप बोलते हैं प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, और ये बोलते हैं प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर। कुछ लोग P V A I F P लिखते हैं, ठीक है चल जाता, कोई फर्क नहीं पड़ता। ओके, तो मेरे ख्याल से एनपीवी काफ़ी कुछ थोड़ा बहुत समझ में आ गया। अभी तो बहुत कुछ पढ़ना है एनपीवी में, एक हल्का सा आइडिया दिया हूँ एनपीवी क्या होता है। तो टोटल मिलाकर दो मेथड पढ़ा अभी हमने, एक पढ़ा पे बैक पीरियड, एक पढ़ा एनपीवी। ओके, और पे बैक पीरियड और एनपीवी दोनों में ही किस चीज़ की जरूरत पड़ती है, कैश फ्लो आफ्टर टैक्स। और क्या कैश फ्लो आफ्टर टैक्स भी निकालना सीखा? यस। तो एक एग्जाम्पल कर रहा है, बड़ा सा, बड़ा वाला एग्जाम्पल, जिसमें मैं आपको सीएफएटी नहीं दूंगा, तो आपको सबसे पहले सीएफएटी निकालना पड़ेगा। ओके, और सीएफएटी निकालने के बाद फिर आपको एनपीवी भी निकालना पड़ेगा और आपको पे बैक पीरियड भी निकालना पड़ेगा, और इसी में मैं आपको डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड भी सिखा दूंगा, और उसके बाद हम क्लास ओवर कर देंगे। It means तीन चीजें एक साथ लेकर चलने वाला हूं, तो मतलब यार जितना भी अभी तक पढ़ा था उन सब का रिवीजन हो जाएगा इस एग्जाम्पल के थ्रू। तो लिखोगे एग्जाम्पल, इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, cost of machine rupees two lakh, life ले लीजिए पाँच साल, और मैंने आपको सी एफ बी टी दिया इस बार, कैश फ्लो बिफोर टैक्स। मेरे ख्याल से इतना आइडिया तो हो चुका है आपको। First year, second year, third year, fourth, fifth. पहले साल हमारा आएगा ट्वेंटी फाइव, फिर पहले साल थोड़ा बिजनेस कम चलेगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड, फिर थ्री थाउजेंड, फिर एटी फाइव थाउजेंड और फिर हमारा आएगा नाइन्टी टू थाउजेंड और प्रोजेक्ट बंद हो जाएगा। ठीक है। और सर डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन भी दे देता हूँ। डेप्रिसिएशन का रेट है twenty percent per annum, method लिखेंगे डब्ल्यू ई। मतलब सर सी एफ ए टी हर साल का अलग अलग आ सकता है, अलग अलग आ सकता है। और टैक्स भी लगेगा तो टैक्स का रेट ले लेते हैं थर्टी परसेंट, ठीक है, थर्टी परसेंट। और sir cost of capital, hmm, cost of capital ले लेते हैं ten percent per annum. Important example है आपके लिए। और मैं आपसे बोल रहा हूँ कैलकुलेट पे बैक पीरियड, ठीक है, discounting pay back period. Sir ये तो आपने नहीं समझाया, कोई बात नहीं, यहाँ समझ लेते हैं, एग्जाम्पल से समझ लेंगे। डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड और NPV, pay back period, discounting pay back period और एनपीवी। चाहे आप पे बैक पीरियड निकालिए, चाहे आप एनपीवी निकालिए, चाहे आप डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड निकालिए, वो तो मैंने समझाया नहीं है डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड, जो भी निकालिए, इन सब चीजों के लिए आपको सी एफ ए टी की जरूरत है। अब हम निकालेंगे cash flow after tax, table बनाकर। ठीक है सर, हम तैयार। कितने? पाँच कॉलम बनेंगे। जैसे सी एफ ए टी एक निकालते थे ना आप, अब एक दो तीन चार पाँच कॉलम और एक पर्टिकुलर का। तो हम क्या निकाल रहे हैं सर? हम निकालने जा रहे हैं कैश फ्लो आफ्टर टैक्स। कितना साल सर? एक दो तीन चार और पाँच, पाँच कॉलम बनाए हैं। सबसे पहले लिखेंगे सी एफ, चेक करो कितना कितना दिया, पच्चीस पचहत्तर अस्सी।
पच्चीस, पचहत्तर हज़ार और अस्सी हज़ार, पचासी और बयानवे, पचासी हज़ार और बयानवे। अब इसमें से क्या माइनस नहीं हुआ सर? इसमें से डेप्रिसिएशन सबसे पहले माइनस करना पड़ेगा। क्यों सर? मजबूरी है, क्योंकि हमें टैक्स का अमाउंट चाहिए। डेप्रिसिएशन इसलिए माइनस किया जा रहा है क्योंकि हमारी मजबूरी है। ओके सर, तो माइनस क्या करोगे डेप्रिसिएशन? कितने की मशीन? दो लाख का ट्वेंटी परसेंट। डेप्रिसिएशन निकालना मैंने सिखाया था कैलकुलेटर से। सर दो लाख का ट्वेंटी परसेंट मतलब सर चालीस हज़ार हो गया, मतलब पॉइंट एट इंटू चालीस हज़ार, thirty two thousand equal to पच्चीस छः सौ, twenty five six hundred equal to two zero four eight zero one six three eight. बस एक जगह दिक्कत जाएगी, बाकी आपको सी एफ टी सब बन जाएगा आपसे। एक ही जगह दिक्कत जाएगी सर, ये जो निकला इसको बोलते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स, और यहाँ तो सर लॉस आ गया, पच्चीस हज़ार माइनस चालीस हज़ार, लॉस आ गया कितने का? पंद्रह हज़ार। Seventy five thousand minus thirty two thousand, तो सर ये आ गया फोर्टी थ्री थाउजेंड। अस्सी हज़ार माइनस पच्चीस हज़ार छः सौ, तो ये आ गया sir five four four double zero. ये फाइव थाउजेंड माइनस बीस हज़ार चार सौ अस्सी, तो ये six four five two zero. और sir ninety two thousand minus one six three eight four, तो ये आ गया वन फाइव सिक्स वन। अब आता है टैक्स, और टैक्स का रेट कितना है? थर्टी। उधर का तो निकाल लेता हूँ, point three into forty three thousand. Sir ये आ गया ट्वेल्व थाउजेंड नाइन हंड्रेड, ये आ गया सोलह हज़ार तीन सौ बीस, ये आ गया one nine three five six, seven five six one six into thirty percent, ये आ गया sir two two six eight five ले लेता। प्रॉफिट होगा तो टैक्स भी तो देना पड़ेगा, लेकिन सुनो लॉस हुआ तो क्या करेंगे? तो लॉस हुआ है पंद्रह हज़ार, इसका क्या करोगे?
जब प्रॉफिट होता तो हमको टैक्स देना पड़ता, तो जो लॉस हुआ है तो क्या हमको टैक्स मिलेगा? नहीं ना सर, कैसी बात कर रहे हैं, तो लॉस पे टैक्स नहीं लगेगा। बेटे एक शब्द आएगा सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड, कभी नाम सुना है? अगर क्वेश्चन में बिल्कुल ध्यान से समझना मैं क्या कहना चाहता हूँ, अगर क्वेश्चन में कुछ ना बोले तो हमारा एजम्पशन है, तुम सुनोगे ध्यान से समझना कि मैं क्या बोल रहा हूँ, कि मेरा सिर्फ और सिर्फ यही एक प्रोजेक्ट नहीं है, मेरे बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं, मेरे बहुत सारे बिजनेस है, और पहले साल हो सकता है कि किसी बिजनेस में मुझे प्रॉफिट हो रहा है। सर मन से लिख सकते हैं कि मन से लिख रहा हूँ, किसी और बिजनेस में मुझे प्रॉफिट हो रहा था, प्रॉफिट कितने का हो रहा था, दो लाख, तो दो लाख पे मुझे तीस परसेंट का टैक्स देना पड़ रहा था, तो टोटल मिलाकर साठ हजार रुपये मुझे टैक्स लग रहा था। बट एक फायदा है, अब यार उस बिजनेस में प्रॉफिट तो है दो लाख का और दो लाख में तीस परसेंट देना पड़ता, लेकिन यार मेरा तो लॉस हुआ है पहले साल, किसी और बिजनेस में, किसी और प्रोजेक्ट में मेरा पंद्रह हजार का लॉस हुआ है, तो क्या इस लॉस को सेट ऑफ किया जा सकता है? यस, माइनस पंद्रह हजार। तो अब मुझे टैक्स दो लाख पे नहीं लगेगा, दो लाख माइनस पंद्रह हजार, सर मुझे तो one lakh eighty five thousand पे लगेगा, और one lakh eighty five thousand का कितना percent, thirty percent into thirty percent, तो सर मुझे पचपन हजार पाँच सौ रुपये टैक्स लगेगा। तो क्या इस लॉस की वजह से मेरा टैक्स बच गया? यस, जो मुझे साठ हजार रुपये लग रहा था अब मुझे फिफ्टी फाइव हंड्रेड लगेगा, तो बताओ मेरा कितना टैक्स बच गया? टैक्स सेविंग्स बोलते इसको। सर साठ हजार माइनस पचपन हजार पाँच सौ, तो सर मेरा तो चार हजार पाँच सौ टैक्स बचा ना यार, मेरा फायदा है ये। पैसों का ना जाना भी आने के बराबर है। तो सर सीधी सी बात है, ये मेरा पैसा आ रहा है, अगर देखो तो पच्चीस हजार तो आ ही रहा है, साथ में मेरा चार हजार पाँच सौ का भी तो फायदा है, टैक्स सेविंग्स है। सर ये चार हजार पाँच सौ क्या सीधा भी लगा सकते हैं? यस, पंद्रह हजार का थर्टी परसेंट निकालो सर, पंद्रह हजार का थर्टी परसेंट चार हजार पाँच सौ। हमें ये कहानी नहीं बतानी है, ये बताने की ये तो मैं आपको समझा रहा हूं कि लॉस को सेट ऑफ किया जा सकता है। सर अगर क्वेश्चन में बोलेगा कि सेट ऑफ नहीं कर सकते तो बस फिर तो कुछ करना ही नहीं है, फिर तो जीरो लिख देना। पर हमेशा अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं बोलेगा तो हम मान के चलेंगे कि कहीं और मेरा प्रॉफिट हो रहा है, इस लॉस को मुझसे उससे सेट ऑफ करूंगा, इसलिए मेरा चार हजार पाँच सौ का मेरा प्रॉफिट होगा। पंद्रह हजार लॉस है नो डाउट, पर प्रॉफिट है और कितने का, इसकी वजह से मेरा टैक्स बच रहा है, कितना बच रहा है, चार हजार पाँच सौ। ठीक है, तो सर चार हजार पाँच सौ मेरा टैक्स सेविंग्स है। यस, अब सर हम क्या निकालें, अगर आप पैट वाले रूट से जाना चाहते हो तो जा सकते हो, मैं सीधा निकाल रहा हूँ C F A T. C F B T क्या मुझे मालूम है, क्या मुझे टैक्स मालूम है, तो सीधा इसमें से टैक्स माइनस कीजिए ना, क्यों टाइम पास करें। टाइम पास करना है तो अलग बात है कि आप एक कॉलम खींचिए, एक लाइन खींचिए और लाइन के बाद लिखिए पैट और फिर प्लस कीजिए डेप्रिसिएशन, कर सकते हो। मैं सीधा कर रहा हूँ, जैसे सेवेंटी फाइव थाउजेंड माइनस सीधा क्या कर दूँ बारह हजार नौ सौ, तो सर ये आ गया सिक्सटी टू वन हंड्रेड। सीधा सीधा कर सकते हैं, इसको मैं लिख सकता हूँ वन माइनस टू, जैसे अस्सी हजार माइनस से one six three two zero, तो सी एफ ए टी आ गया six three six eight zero. Sir eighty five thousand minus one nine three five six, तो सर ये आ गया six five six four four, और ninety two thousand minus two two six eight five, तो सर ये आ गया सिक्स नाइन थ्री वन। पहले साल का सोच समझ के बोलना सर, ये माइनस में है, अगर वन माइनस माइनस टू करूं तो माइनस माइनस कट जाता है मैथ्स के हिसाब से। अगर मैथ्स नहीं भी सोच रहे हो तो भैया पच्चीस हजार पैसा आ रहा है और चार हजार पाँच सौ भी तो आ रहा है, तो दोनों ऐड होगा। पच्चीस हजार आ रहा है और चार हजार पाँच सौ भी तो मेरा पैसा बच रहा है ना, तो ये दोनों ऐड हो जाएगा कॉन्सेप्चुअल लॉजिकली। और मैथ्स में जा रहे हो तो पच्चीस हजार माइनस माइनस फोर्टी, तो माइनस माइनस कट होके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। बाकी आपको जैसे करना है पच्चीस हजार प्लस चार हजार पाँच सौ, तो यार सी एफ ए टी आ गया ट्वेंटी नाइन। ठीक है जी, नोट कीजिए जल्दी से। ओके तो ठीक है सर, एनपीवी निकाले। पहले क्या निकालेंगे, pay back period. Pay back period क्या होता है सर? पे बैक पीरियड कुछ नहीं होता है, हर साल का सी एफ ए टी अलग अलग है और इतना पैसा लगाकर दो लाख रिकवर होना चाहिए, वैसा कुछ करने वाले उसको बोलते हैं पे बैक पीरियड। और सर ये क्या आप फॉर्मूला लगा सकते हैं? नहीं सर, टेबल ही बनाना पड़ेगा। तो चलो टेबल बनाते हैं। तो फर्स्ट क्या करेंगे, pay back period, pay back period year C F A T, cumulative C F A T. तो सर तीन कॉलम में काम हो जाएगा।
पहला क्या आएगा ईयर, दूसरा क्या आएगा सी एफ ए टी, और तीसरा आएगा प्रोजेक्ट में कितना पैसा लगा, इनिशियल इन्वेस्टमेंट मेरा कितना है दो लाख। बोलो फर्स्ट ईयर में सी एफ ए टी कितना आ गया, तो two twenty nine four hundred, तो ट्वेंटी नाइन फोर हंड्रेड, तो टोटल जमा हो गया मेरा ट्वेंटी। सेकेंड ईयर में कितना आ गया सर, सेकेंड में आया सिक्सटी टू वन हंड्रेड, तो सिक्सटी टू वन हंड्रेड और आ गया, तो twenty nine four hundred plus sixty two one hundred, तो सर ये आ गया ninety one five hundred. Third year, तो थर्ड ईयर में आ गया six three six eight zero, तो sir six three six eight zero plus six three six eight zero, तो ये आ गया sir one lakh fifty five thousand one eight. Fourth year, तो फोर्थ ईयर में six five six four four, six five six four plus six five six four four, तो सर ये बढ़ गया है two one nine eighty four eight two four. तो हमें कम से कम कितना साल लगेगा सर, कम से कम लगेगा तीन साल प्लस एक साल में आ कितना रहा six five six four four into हमें चाहिए कितना, हमें चाहिए दो लाख, उसमें से थर्ड ईयर में आ चुका है one five one eight zero, तो सर दो lakh minus one double five one eight zero divided by six five six four four plus three, तो ये आ गया पे, पे बैक पीरियड आ गया three point six eight three, six point three point six eight three years. अगर मैं बोलूं कि प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं, तो कोई भी डिसाइड नहीं कर सकता। क्वेश्चन में बताएगा कि आपका टारगेट पे बैक पीरियड क्या है, या बताएगा कि आपका स्टैंडर्ड पे बैक पीरियड क्या है। सिंगल प्रोजेक्ट है, अगर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होता तो जिसका पे बैक पीरियड कम है उसको सेलेक्ट कर लेते, पर एक ही प्रोजेक्ट है और पूछा बाई चांस कि बताओ करना है कि नहीं करना, तो ऐसे डिसाइड नहीं होगा। वो बताएगा कि यार हमारा स्टैंडर्ड पे बैक पीरियड है तीन साल, हमें तीन साल में पैसा चाहिए था, तीन से ज़्यादा लग, लग रहा है रिजेक्ट। पर अगर वो बोलता कि नहीं स्टैंडर्ड पे बैक पीरियड हमारा चार साल है, हमें चार साल में पैसा रिकवर होना ही चाहिए था, तो तीन से चार से कम में हो रहा तो एक्सेप्ट। ठीक है।
पे बैक पीरियड में कोई समस्या नहीं। दूसरा, दूसरा क्या मांगा था मैंने? डिस्काउंटिंग पे बैक। अब सुनना ध्यान से, डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड। प्रॉब्लम ये है, पैसा कब लग रहा है? आज कितना? दो लाख। ये पैसा कब आ रहा है सर? ये पहले साल, ये दूसरे साल, ये तीसरे साल, ये चौथे साल, तो भैया कंपैरिजन कैसे कर सकते हो आप? जो पैसा लग रहा आज, तो आप सीएफएटी, ये तो बाद में आ रहा ना, तो बाद के पैसों को आज के पैसों से कंपैरिजन नहीं किया जा सकता, तो आपको सीएफएटी नहीं लेना, उसका प्रेजेंट वैल्यू लेना, मतलब उसको डिस्काउंटिंग करना है। यस, डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड क्या है? डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड में कुछ नहीं होता, जो सीएफएटी होता है उसको हम फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्रेजेंट वैल्यू आएगा, और यहाँ प्रेजेंट वैल्यू को क्यूमुलेटिव करना है, दैट्स इट, और कुछ नहीं करना। मतलब, मतलब बस इतना है कि पेबैक पीरियड में आप प्रेजेंट वैल्यू या टाइम वैल्यू ऑफ मनी को इग्नोर कर रहे हो, और डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड में आपको टाइम वैल्यू ऑफ मनी को कंसीडर करना है। याद करो मैंने जब क-, लिखवाया हूं शुरू में, तो मैंने कहा कि यार टेक्निक्स को मैंने दो पार्ट में बांट दिया, एक non discounting cash flow technique. Non discounting cash flow techniques में मैंने दो मेथड रखा, पेबैक पीरियड और एक एआरआर, जिसमें प्रेजेंट वैल्यू को इग्नोर करते हैं, डिस्काउंटिंग ही नहीं करते। और दूसरा आपको टाइम वैल्यू ऑफ मनी को कंसीडर करना है, इसमें डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड है, एनपीवी है और भी मेथड्स। अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं यार ये कैश फ्लो को मैं कैसे कंपैरिजन कर सकता हूं, ये तो यार ये तो फ्यूचर में आने वाला और पैसा कब जा रहा है आज, तो इसका क्या करने हैं, इसका हम प्रेजेंट वैल्यू निकालने वाले और उसको क्यूमुलेटिव करने वाले, जिसको हम नाम बोल रहे हैं डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड। आओ काम करें। दूसरा कौन सा कर रहे हैं? दूसरा सर, दूसरा है डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड। अब ईयर चार कॉलम आ जाए सर, कौन कौन से वो मैं बता दूंगा। ज़्यादा है year, present value factor, year, C F A T, present value factor, present और एक कॉलम आएगा, मतलब एक दो तीन चार पांच कॉलम लगेंगे।
सर पहला आएगा ईयर, बिल्कुल, फिर आएगा sir C F A T, yes, फिर आ जाएगा प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, फिर आ जाएगा क्यूमुलेटिव, नहीं प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा सर, ये आ जाएगा present value of C F A T और फिर cumulative present value of C F A T. बस प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर का कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना परसेंटेज लिखा है मैंने क्वेश्चन में सर, कॉस्ट ऑफ कैपिटल आपने लिखा टेन परसेंट, टेन परसेंट। जल्दी जल्दी करते, year one two three four five, C F A T तो twenty nine four hundred sixty two one hundred, twenty four hundred sixty one hundred, six three six eight zero, six three six eight zero और six five six four four, six five six four four. और लास्ट ईयर का भी देख लेते हैं, तो लास्ट ईयर का आ गया six nine three one five, six nine three one five. Sir factor point nine zero nine, point eight two six, point seven five one, point six eight three, point six two one. Sir ये आ गए two six seven two five, ये आ गया sir five one two nine five, ये आ गया sir four seven eight two four, four four eight three five और फोर थ्री जीरो फोर फाइव। अब इसको क्यूमुलेटिव करेंगे और पहले हम इसको कर रहे थे, इसको करेंगे तो नाम हो जाएगा डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड, बाकी तो रूल्स वही है जिस अर्लियर is better, उसमें कुछ नहीं लिखवाने वाला हूं मैं। और सर इसको करते थे तो उसको बोलते थे पे बैक पीरियड।
तो सर क्यूमुलेटिव करते हैं, two six seven two five, two six seven two five plus five one two nine five, तो sir seven eight zero two zero plus four seven eight two four, sir ये आ गया one two five eight four four plus four four eight three five, sir ये आ गया one seven zero six seven nine plus four three zero four five, sir ये आ गया two one three two four, ठीक है, ओके। अब क्या करेंगे, डिस्काउंटिंग पे पीरियड सर कम से कम कितना साल लगेगा, चार साल, बस सर एक साल में आ रहा है, इसको मत लेना, इसको लेना फोर थ्री जीरो फोर फाइव, और हमें चाहिए कितना, दो लाख, दो लाख में से आ कितना गया था, one seven zero six seven nine, बस निकाल लीजिए, दो lakh minus one seven zero six seven nine divided by four three zero four five plus four, तो सर ये आ गया four point six eight one. तो डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड वैसे कुछ विशेष नहीं है और इसमें कुछ समझाने वाली बात नहीं, और एनपीवी तो हमको आता है। दूसरा था डिस्काउंट, इसमें क्या-क्या सीखा, बहुत कुछ सीखा। और क्या निकालना है, एनपीवी। एनपीवी यही निकाल दूं क्या मैं? वैसे एनपीवी में सीधा भी निकाल सकता था, पर आपका दिमाग घूम जाएगा। जब सब पूरा काम कर रहे हैं तो इसको भी कर ही लेते हैं। इट मीन्स मैं क्या कहना चाहता हूँ सुनो, जब मैं कह रहा हूँ यार जब फैक्टर से मल्टीप्लाई किए और इसको ऐड करना है तो ये आ गया दो तेरह सात सौ चौबीस माइनस दो लाख कर देंगे तो वैसे भी एनपीवी आ जाएगा। इतना दिमाग चल रहा होगा, नहीं भी चल रहा तो भैया एनपीवी निकाल लो, थर्ड यही निकाल लेते हैं। Sir two nine four double zero divided by one point one zero power one, जिसको फैक्टर से करना फैक्टर से कर दीजिए, sixty two one hundred divided by one point one zero power two plus six three six eight zero divided by one point one zero power three plus six five six four four divided by one point one zero power four plus six nine three one five divided by one point one zero power five minus क्या करोगे, दो लाख।
चला लो calculator. Twenty nine four hundred divide one point one zero equal to M plus sixty two one hundred दो बार equal plus six three six eight zero, मतलब सर तेरह हज़ार सात सौ अड़सठ। और हालांकि मैं सीधा भी कर सकता था, दो लाख उन्नीस हज़ार आठ सौ चौबीस वाला नहीं है, दो लाख तेरह हज़ार सात सौ चौबीस में से सीधा माइनस दो लाख कर सकता था। खैर मैंने तीनों काम करवा दिया। तो आज की क्लास में हम लोगों ने आ, दो तीन चीज़ें पढ़ा है। एक पढ़ा हमने pay back period, discounting pay back period, NPV के विषय में मैंने लिखवाया, हो सकता है अगली क्लास में भी लिखवा दूंगा क्योंकि उस समय हो सकता है कि मैंने लाइव क्लास में एनपीवी के विषय में कुछ लिखवाया नहीं रहा होगा। खैर उतना तो आप मैनेज कर लोगे। ओके, तीन मेथड मैंने आपको पढ़ाया टोटल। जाते जाते बस एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। हाँ जी, मान लो आज, आज किसी मशीन को मैंने एक लाख रुपए का लिया, ठीक है सर, और ठीक तीन साल बाद, मन से लिख रहा हूँ, तीन साल बाद उसकी बुक वैल्यू हो गई सत्तर हजार, ठीक है, और मैं उसको बेचना चाहता हूं एक लाख दस हजार। बेच सकते हैं? हाँ सर बेच सकते हैं। सवाल है कि क्या मुझे कैपिटल गेन हो रहा है? हाँ सर, वो भी एक आएगा पिक्चर में, कल बताऊंगा उसको मैं। हालांकि कैपिटल गेन हो रहा है तो कैपिटल गेन जब करते तो किससे करते हैं सर? कैपिटल गेन किस पे निकालोगे? कैपिटल गेन कितना हो रहा है? एक लाख दस हजार माइनस एक लाख करोगे, कॉस्ट को माइनस करोगे कि बुक वैल्यू को माइनस करोगे? कैपिटल गेन कैसे निकालो? एक लाख दस हजार माइनस सत्तर हजार कि एक लाख दस हजार माइनस एक लाख? क्या लगता सर? बेकार की बात है, एक लाख दस हजार माइनस सत्तर हजार आएगा। यस, एक लाख दस हजार माइनस सत्तर। तो कैपिटल गेन कितना हो रहा है सर? कैपिटल गेन हो रहा है चालीस हजार। इस मुद्दे पे बात करना है कल कि इसका भी तो हमको देखना पड़ता है। It means हम ये कहते हैं कि यार सिर्फ बिजनेस कर रहे हैं वो बात अलग है, मशीन भी तो बेचोगे लास्ट में, तो मशीन को बेचने से जो कैपिटल गेन होगा, जो पैसा आएगा, उसको भी तो कंसीडर करना पड़ेगा। This is terminal value concept, वो अगली क्लास में होगा, कल की क्लास में। तो कल की क्लास में हो सकता है थोड़ा पहले मैं एनपीवी के विषय में लिखवाऊं, आप उसे इग्नोर कर देना, आप आगे चल जाना। Thank you so much, bye bye. आज स्टूडेंट मेरे सामने नहीं थी, क्लास रिकॉर्ड नहीं हो पाई थी, किसी वजह से, इसी वजह से मुझे ऐसे पढ़ाना पड़ा। कल से बच्चे मेरे सामने रहेंगे तो वो फ्लो रहेगा। और आज बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन मिस्टेक हुई है, आप भी समझ रहे हो, कल वो मिस्टेक्स नहीं होगी। Okay bye, thank you.